नमस्ते बच्चों, आप सब कैसे हैं? आशा करती हूँ आपने दिवाली की छुट्टियाँ खूब अच्छे से मनाई हैं और साथ में अपनी सुरक्षा का भी ध्यान रखा है। इस नए सत्र में आप सबका स्वागत करते हुए आइए आज हम देखें कि हम क्या नया सीखेंगे और क्या नया पढ़ेंगे। आप सभी उत्सुक हैं? मैं भी। चलिए मैं आपको बताती हूँ आज हम क्या सीखेंगे। इससे पहले मैं आपसे कुछ बातचीत करती हूँ। इन दिवाली की छुट्टियों में मैंने बहुत सारे मित्रों को और अपने परिजनों को मोबाइल फ़ोन से दिवाली की बधाई दी। पर एक आश्चर्यजनक बात हुई, मेरी दादी ने अपने गांव से मुझे पत्र लिखा और वह पत्र मेरे पते पर आया भी। मैं तो आश्चर्यचकित हो गई। लंबे समय से मैंने किसी पत्र को नहीं देखा था, क्योंकि आजकल तो हम टेक्नोलॉजी के माध्यम से सभी का पता और खबर पूछ सकते हैं। मेरी दादी का पत्र आने पर मैं बहुत प्रसन्न हुई। आपको पता है बच्चों, पहले के समय में जब यह टेक्नोलॉजी के माध्यम नहीं थे, तब लोग कागज़ पर अपने विचारों को व्यक्त करते थे और एक दूसरे को पत्र लिखते थे। आपको मालूम है बच्चों, जब पोस्टमैन पत्र देने घर पर आता था तो वह एक खुशी का माहौल होता था। जब भी पोस्टमैन हमारे घर की घंटी बजाता था तो बहुत आनंद होता था कि आज किसका पत्र आया होगा। खैर, उन सब खुशी से आज हम वंचित हैं, लेकिन टेक्नोलॉजी के माध्यम से भी हम अलग तरह की खुशियां तो एक दूसरे को दे ही रहे हैं। परंतु कई ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर आज भी कागज़ पर लिखे पत्रों से ही आदान-प्रदान होता है। किसी भी कार्यालय में अगर हमें आवश्यक पत्र लिखना है तो हम कागज़ पर ही लिख कर देते हैं। सही है बच्चों? कई हमारे ऐसे परिजन हैं जो बुजुर्ग हैं, वह टेक्नोलॉजी के माध्यम को नहीं समझ सकते हैं, तो उन्हें भी हम पत्र लिखते हैं। मेरी इन सभी बातों से आपको यह तो अंदाज़ा हो ही गया है कि आज हम किसके बारे में जानने वाले हैं। बिल्कुल सही, आज हम द्वितीय सत्र की इकाई 1 पत्र एवं डायरी इसके बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। चलिए देखते हैं कि पत्र क्या है, पत्रों के प्रकार क्या हैं और उनके बारे में हम विस्तार से जानेंगे। आज की हमारी इकाई का नाम है पत्र एवं डायरी, जिसमें आज के एपिसोड में हम पत्रों के बारे में जानेंगे। चलिए देखते हैं।
आप सभी ने पहले देखा होगा घर में कि अंतर्देशीय पत्र, पोस्ट कार्ड और बहुत सारे लिफाफे आपके घर में आते रहे होंगे, पर आजकल हम टेक्नोलॉजी के माध्यम से भी संदेश व्यवहार करते हैं। आइए देखते हैं कि वह तीन मुख्य टेक्नोलॉजी के उपकरण कौन से हैं। देखिए, कंप्यूटर, इससे भी हम ईमेल एक दूसरे को भेज सकते हैं, जिसे हम इलेक्ट्रॉनिक मेल कहते हैं। कंप्यूटर जितने काम करता है बच्चों, वह सारे काम आजकल हमारे आधुनिक मोबाइल और टैबलेट भी कर सकते हैं। टैबलेट क्या है बच्चों? मोबाइल से एक बड़ी साइज की वस्तु, मोबाइल से कद जिसका बड़ा है, जिसमें सभी अक्षर और अंक हमें बड़े स्वरूप में दिखाई देते हैं, उसे हम टैबलेट कहते हैं। वह एक तरह का मोबाइल है। इन तीनों टेक्नोलॉजी के उपकरणों के माध्यम से हम आज पत्रों का और सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं। जो ईमेल है, इलेक्ट्रॉनिक मेल जिसे हम कहते हैं, वह भी एक प्रकार का पत्र है, लेकिन वह डिजिटली, टेक्नोलॉजिकली लिखा गया पत्र है। इन शब्दों से आप अब परिचित हैं, डिजिटल, टेक्नोलॉजिकल, सही है बच्चों? पत्र कई प्रकार के होते हैं, चलिए इनके बारे में हम विस्तार से जानते हैं। बच्चों, पहला प्रकार है निमंत्रण पत्र। यदि हमारे घर में कोई कार्यक्रम का आयोजन किया गया हो तो हम अपने मित्रों को और परिजनों को, सगे संबंधियों को आमंत्रित करने के लिए उन्हें निमंत्रण पत्र लिखते हैं। ठीक है बच्चों? दूसरा प्रकार है बधाई पत्र। यदि किसी ने बहुत अच्छा काम किया है, किसी ने कोई सफलता प्राप्त की है, तो हम उसे बधाई देने के लिए भी पत्र लिख सकते हैं। तीसरा प्रकार है आश्वासन पत्र। मित्रों, आश्वासन किसे कहते हैं? हम किसी को जब सांत्वना देते हैं, किसी से कोई अच्छी बात कहते हैं, तो मान लीजिए कि कोई व्यक्ति के घर पे कोई अशुभ घटना हो गई है या आपका कोई मित्र है जो किसी कार्यक्रम में या किसी स्पर्धा में असफल रहा है, तो आप उसे सांत्वना देने के लिए सांत्वना पत्र लिख सकते हैं, जिसे हम आश्वासन पत्र कहते हैं। अगला प्रकार है अनुमति पत्र। आपको कक्षा में छुट्टी चाहिए तो आप भी अनुमति पत्र अपने शिक्षक को लिखते हैं। किसी शिक्षक को पाठशाला से छुट्टी चाहिए, वह अपने प्रधान अध्यापक को पत्र लिख सकता है। इस पत्र में हम अपने कार्य के लिए अनुमति मांगते हैं।
अगला प्रकार है प्रार्थना पत्र। हमें किसी से कोई कार्य करवाना है तो हम उनसे प्रार्थना करते हैं और उन्हें प्रार्थना पत्र लिखते हैं। अगला जो प्रकार है वह है कार्यालयी पत्र। कार्यालय इस शब्द से आप सब परिचित हैं, जिसे हम दफ्तर कहते हैं और अंग्रेजी में ऑफिस शब्द का उपयोग किया जाता है। कोई भी कार्यालय से संबंधित कोई भी आधिकारिक पत्र होता है उसे हम कार्यालयी पत्र कहते हैं। और आखिरी में जो पत्र है वह है व्यावसायिक पत्र। किसी भी व्यवसाय से जुड़ा हुआ कोई पत्र हो और व्यवसाय से संबंधित कोई बात हमें करनी हो तो उसके लिए हम व्यावसायिक पत्र का उपयोग करते हैं। इन सात पत्रों के बारे में हम एक के बाद एक जानेंगे। तो चलिए इसी से संबंधित जो पहला प्रकार का पत्र है, निमंत्रण पत्र, इससे संबंधित मेरे पास एक वीडियो है, उसे आप ध्यान से देखिए और फिर हम उसके बारे में विस्तार से समझेंगे। आइए इस वीडियो को देखते हैं।
निमंत्रण पत्र। जन्मदिन के अवसर पर उपस्थित रहने के लिए मित्र को निमंत्रण पत्र। नब्बे बुधनगर सोसाइटी, लिंबायत, सूरत तीन नौ चार दो एक शून्य, आठ अगस्त दो हज़ार ग्यारह। प्रिय मित्र स्नेहल, सप्रेम स्मरण, तुम्हें यह जानकर खुशी होगी कि अगले रविवार को मेरा जन्मदिन है। इस बार तो छुट्टी के दिन ही मेरा जन्मदिन है, इसलिए मैं अपने सभी मित्रों को बुलाना चाहता हूँ और उन सबको आज निमंत्रण भेज रहा हूँ। तुम जानते ही हो कि सालगिरह का दिन कितने आनंद का दिन होता है। उस दिन हमारे कई रिश्तेदार भी यहाँ आएँगे। बिपिन, साजिद, प्रशांत, सानिया आदि सब अवश्य आएँगे। मैं चाहता हूँ कि तुम भी उस दिन यहाँ जरूर आओ। यदि तुम नहीं आओगे तो हम सबको बुरा लगेगा। हम तो उस दिन सारा समय आनंद में बिताना चाहते हैं। दिन भर भोजन, जलसा, खेल आदि होगा और रात को सिनेमा देखने भी जाएँगे। मुझे आशा है कि इस अवसर पर तुम भी जरूर आओगे और मेरे उत्साह और आनंद को बढ़ाओगे। तुम्हारे माता-पिता को सादर चरण स्पर्श, छोटे भाई कमल और बहन संगीता को प्यार। तुम्हारे आगमन की प्रतीक्षा करूंगा। तुम्हारा मित्र साहिल शाह।
यह वीडियो एक निमंत्रण पत्र दर्शाता है। आपने इस निमंत्रण पत्र में क्या देखा? एक मित्र अपने दूसरे मित्र को अपने जन्मदिन पर बुलाने के लिए निमंत्रण पत्र लिख रहा है। इसमें जो व्यक्ति पत्र लिख रहा है उसका क्या नाम है? यदि आपने ध्यान से देखा होगा तो आपको पता चल गया होगा। हाँ, साहिल शाह ने अपने मित्र स्नेहल को निमंत्रण पत्र लिखा है। ठीक है, अब आइए इस पत्र के बारे में थोड़ा हम समझते हैं। जो व्यक्ति पत्र लिख रहा है उसका पता पत्र के बाईं ओर लिखा गया है। आपने जरूर देखा होगा कि वहां एक पिन कोड नंबर लिखा था। पिन कोड का विशेष महत्व होता है। पिन कोड से क्या सुविधा है बच्चों? जब भी कोई डाकिया पत्रों को लेकर बांटने के लिए निकलता है तो पिन कोड के मदद से वह क्षेत्र और उप क्षेत्र के बारे में अच्छे से जान लेता है और वह आसानी से उस क्षेत्र में, वह आसानी से उस क्षेत्र में, उस सोसाइटी में या मोहल्ले में पहुंचकर पत्रों का वितरण कर सकता है। इसी तरह आप अपने स्कूल के पिन कोड के बारे में जानिए और उसे अपने नोटबुक में ज़रूर लिखिए। तो बच्चों, इस पत्र के अनुसार हमने पिन कोड के बारे में जाना, उसके महत्व को जाना। मित्रों, अब ये तो जानना जरूरी है ना कि साहिल ने पत्र तो लिखा, निमंत्रण भेजा अपने मित्र स्नेहल को, पर क्या स्नेहल उसके जन्मदिन पर आया था? क्या स्नेहल ने उसके आमंत्रण को स्वीकार करके उसके कार्यक्रम का हिस्सा बन पाया था? तो चलिए, इसी से संबंधित एक और पत्र है जिसका वीडियो है, तो हम देखते हैं कि स्नेहल ने साहिल को पत्र लिखा या उसके कार्यक्रम में उपस्थित हुआ था। चलिए देखते हैं।
बधाई पत्र, सालगिरह यानी कि जन्मदिन पर बधाई पत्र। शांति सदन, रावपुरा, बड़ौदा, 10 अगस्त 2011। प्रिय मित्र साहिल, सप्रेम स्मरण। कल ही तुम्हारा पत्र मिला तो हम सब बहुत खुश हुए। हमें तुम्हारी सालगिरह का निमंत्रण भी मिला और यह जानकर विशेष प्रसन्नता हुई कि कल ही तुम्हारी सालगिरह है। इधर माँ कुछ दिनों से बीमार रहती है और पिताजी को तो सुबह दस बजे ही दफ्तर जाना पड़ता है। दर्शना को भी सुबह स्कूल जाना पड़ता है और वह तो है भी छोटी। इसी कारण घर का बोझ मुझ पर ही है। अब तुम ही कहो, यह सारा बोझ किसको सौंपकर तुमसे आ मिलूं? मेरे दिल में तो बहुत होता है कि इस शुभ अवसर पर उड़कर तुम्हारे पास आ जाऊं, परंतु घर की स्थिति का विचार करके विवश हो जाता हूँ और मन करते हुए भी नहीं आ सकता।
तुम तो अब एक साल बड़े हो गए हो। इस अवसर पर मैं तुम्हें बधाई क्यों न दूं? मैं तो चाहता हूं कि बार बार तुम्हारी सालगिरह आया करे और हमें खुशियां मनाने का मौका मिले। इस मंगल अवसर पर उपस्थित न रह सकते हुए भी मेरे दिल में तुम्हारे लिए शुभकामना है। मैं चाहता हूं कि ईश्वर तुम्हें चिरंजीव रखे और तुम्हारा नया वर्ष शुभदायी हो। तुम्हारा मित्र स्नेहल।
तो बच्चों, आपने देखा इस पत्र में स्नेहल ने साहिल को एक पत्र लिखा और दुख की बात है कि स्नेहल साहिल के सालगिरह पर उपस्थित नहीं रह सका। उसने अपने पत्र में विविध कारण भी दर्शाए हैं और वह कारण योग्य भी हैं, परंतु एक बात जो विचारणीय है कि यदि किसी ने आपको निमंत्रण दिया है और आप वहां उपस्थित नहीं रह पाए हैं तो उसका जवाब आपको पत्र के द्वारा और अनुपस्थिति के कारण दर्शाकर देना चाहिए। यह शिष्टाचार है, यह एक अच्छी आदत है। तो स्नेहल ने अपनी बेबसी, अपनी विवशता को पत्र में दर्शाया है और उसको जन्मदिन की बधाई देते हुए एक बधाई पत्र लिखा है। तो यहाँ हम अपने दूसरे पत्र के प्रकार पर पहुंच गए हैं। स्नेहल ने साहिल को बधाई पत्र लिखा है। यह जो दोनों पत्रों के वीडियोस हमने देखे, उसमें कई ऐसे शब्द हैं जो आपके लिए नए हैं। आइए उन शब्दों के अर्थ को जानते हैं। आइए शब्दों के अर्थ देखते हैं और उनको समझने का प्रयास करते हैं। हमारा पहला शब्द है अवसर, जिसका अर्थ है मौका। आपने वीडियो में देखा होगा बच्चों ध्यान से, साहिल ने अपने जन्मदिन के अवसर पर स्नेहल को निमंत्रण पत्र लिखा था, यानी कि कोई अच्छा मौका था जिसके लिए साहिल ने स्नेहल को आमंत्रित किया था। तो अवसर का अर्थ है मौका। अगला शब्द है सालगिरह। सालगिरह का अर्थ होता है जन्मदिन। इससे आप सभी परिचित हैं। आइए अगला शब्द देखते हैं। अगला शब्द है उपस्थित। साहिल ने यह चाहा था कि उसका मित्र स्नेहल उसकी सालगिरह पर उपस्थित रहे और इसीलिए उसने उसे निमंत्रण पत्र लिखा था। उपस्थित रहना मतलब हाजिर रहना। अगला शब्द है आगमन। आगमन का मतलब होता है आना। यदि हमारे घर कोई आता है तो हम कहते हैं कि अतिथि का आगमन हुआ है। तो इसी तरह से निमंत्रण पत्र में भी किसी के आगमन के लिए पत्र लिखा गया था। तो आगमन का अर्थ होता है आना। अगला शब्द है रिश्तेदार। रिश्तेदार का अर्थ है सगे संबंधी, जो हमारे परिवार से जुड़े हुए हैं और जो हमारे मन के निकट हैं, वे हमारे रिश्तेदार कहलाते हैं। हमारा अगला शब्द है स्मरण। स्मरण का अर्थ होता है याद, किसी का स्मरण करना, किसी को याद करना। हमारा अगला शब्द है दफ्तर। दफ्तर का अर्थ है कार्यालय, जहाँ पर बैठकर हम काम करते हैं, अपना कार्य करते हैं। अगला शब्द है चिरंजीव। चिरंजीव का अर्थ है दीर्घायु। आपने पत्र में ध्यान दिया होगा, स्नेहल ने अपने मित्र साहिल को चिरंजीव होने की शुभकामना दी थी। चिरंजीव, दीर्घायु, लंबी उम्र, दीर्घ और आयु शब्द से बनता है दीर्घायु। आपकी लंबी उम्र हो, ऐसी शुभकामना करने के लिए हम दीर्घायु शब्द का उपयोग करते हैं। अगला शब्द है शुभ, मंगल। अच्छा, किसी के बारे में अच्छा विचार करना कि उसका मंगल हो, मंगलमय हो, उसको हम शुभ कहते हैं। और अगला शब्द है विवश। विवश का अर्थ है बेबस। जब हम कभी-कभी बेबस हो जाते हैं, विवश हो जाते हैं, हमारे पास कोई और रास्ता नहीं रह जाता, तो हमें न चाहते हुए भी कोई ऐसा काम करना पड़ता है जो शायद हम नहीं करना चाहते हैं। तो बेबस हो जाना, मजबूर हो जाना, इसको हम कहते हैं विवश हो जाना। तो बच्चों, हमने दो प्रकार के पत्रों के बारे में विस्तार से समझ लिया है, निमंत्रण पत्र और बधाई पत्र। अब हम अगले दो प्रकार देखेंगे, जिसमें पहला है आश्वासन पत्र, दूसरा जो हम देखेंगे वह होगा अनुमति पत्र। अब आपकी इकाई में पाठ्य पुस्तक में जो पत्र दिए गए हैं उसमें एक छात्र की असफलता पर आश्वासन देता हुआ पत्र दर्शाया गया है और एक बच्चा अपने पिता से पर्यटन में जाने के लिए अनुमति मांग रहा है, ऐसा पत्र दर्शाया गया है। इन सभी पत्रों को वीडियो के स्वरूप में मैं आपको दिखाऊंगी और उस पर से हम उसके बारे में समझेंगे। तो आइए पहले आश्वासन पत्र से संबंधित इस वीडियो को देखते हैं। आप सभी खूब ध्यान से देखिएगा।
आश्वासन पत्र। खेल महाकुंभ में असफल यानी कि अच्छा प्रदर्शन नहीं करने पर सखी को आश्वासन पत्र। Matruchhaya, station road, Kalupur, Ahmedabad, 17 नवंबर 2011।
प्रिय सखी जागृति, सप्रेम स्मृति, आज तुम्हारे पिताजी से फोन द्वारा पता चला कि तुम खेल महाकुंभ में चक्रफेंक प्रतियोगिता में असफल रही हो। इस समाचार से मुझे बहुत दुख हुआ कि तुम्हारा इस प्रतियोगिता में प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा। हमने तुमसे बहुत आशा लगा रखी थी कि तुम जिले में प्रथम आओगी। प्रिय सखी, खेल में हमेशा जीतना ही महत्वपूर्ण नहीं होता। अब जो कुछ होने वाला था हो गया है, इसीलिए उसका शोक न करना चाहिए और इस असफलता से निराश भी न होना चाहिए। असफलता भी सफलता का सोपान है। सफलता उन्हीं के चरण चूमती है जो अपने ध्येय प्राप्ति के मार्ग में डटे रहते हैं। अब निराश या हतोत्साह होने से कोई फायदा नहीं है। मैं चाहती हूँ कि अब तुम दुगने उत्साह से अभ्यास करो तो अगले साल तुम्हें अवश्य सफलता मिलेगी और तुम अपने जिले में ही नहीं गुजरात में प्रथम आओगी। मुझे आशा है कि तुम मेरी बात मानोगी और अपने अभ्यास में मनोयोग से लग जाओगी। तुम्हारी सखी अवनी।
तो मित्रों, कैसा लगा आप सभी को वीडियो? कभी-कभी आपके साथ भी ऐसा होता है, आपने किसी प्रतियोगिता में हिस्सा लिया है परंतु आप उसमें अच्छा प्रदर्शन न कर पाए हों और आपने अपने दूर किसी मित्र को इसके बारे में बताया हो और फिर उसे यह पता चले कि मेरा मित्र असफल रहा है या उसका प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा है, तो आपका मित्र आपको आश्वासन देने के लिए यदि पत्र लिखे तो वह एक प्रकार का सांत्वना पत्र कहलाता है। और इस वीडियो में आपने अच्छे से देखा होगा कि उसके जो मित्र है उसने लिखा है कि असफलता से निराश नहीं होना चाहिए और दुगने उत्साह से, दुगने जोश के साथ हमें और तैयारी करनी चाहिए। आइए एक और वीडियो देखते हैं जो एक अनुमति पत्र दर्शाता है। उसको आप ध्यान से देखिए, फिर मैं आपको उसके बारे में विस्तार से समझाऊंगी। आइए यह वीडियो देखते हैं।
अनुमति पत्र। प्रवास में जाने की अनुमति के लिए पिता को पत्र। जीवन भारती छात्रालय, स्टेशन रोड, दाहोद, 29 सितंबर 2011। पूज्य पिताजी, सादर प्रणाम। आपका पत्र मिला। सबकी कुशलता जानकर बड़ी खुशी हुई। आप मेरी जरा भी चिंता न करें।
आपको सूचित करते हुए मुझे खुशी हो रही है कि हमारी कक्षा के सब विद्यार्थी अगले महीने की सत्रह तारीख को अजंता इलोरा की गुफाएँ देखने जाने वाले हैं। मैं भी उस प्रवास में सम्मिलित होना चाहता हूँ। स्कूल बस की व्यवस्था की गई है। यह प्रवास तीन दिन का रहेगा और आठ सौ रुपये का खर्च आएगा। इस प्रवास में बहुत से दर्शनीय स्थल देखने को मिलेंगे। मेरे सभी साथी मनीष, साहिल, श्रेया, जाकिर, वहीदा, गुरमीत और डेविड भी इस प्रवास में जाने वाले हैं। मैं भी इस प्रवास में शामिल होना चाहता हूँ। आप पत्र द्वारा इस प्रवास के लिए मुझे अनुमति देने और आठ सौ रुपये मनी ऑर्डर से भेजने की कृपा करें। पूजनीय माता जी को सादर प्रणाम। सोनल को प्यार। आपका आज्ञाकारी पुत्र रमेश।
तो बच्चों, आपने वीडियो देखा? यह तो आपके साथ भी होता है। आप प्रत्यक्ष रूप से घर पर अनुमति लेते हैं कि पिताजी हमारी पाठशाला में से एक प्रवास पर हमें जाना है, तो कृपया मुझे पैसे दीजिए और मुझे अनुमति दीजिए जाने के लिए। ऐसा आप करते हैं ना बच्चों? आपको अपने मित्रों के साथ कहीं घूमने जाना है तो भी आप अनुमति लेते हैं, सही है। पर कई बच्चे ऐसे भी होते हैं जो माता-पिता से दूर किसी हॉस्टल में रहकर पढ़ रहे होते हैं, या वे अगर बड़े हो गए हैं और किसी उच्च कक्षा में पढ़ रहे हैं तो वे माता-पिता से दूर रहते हैं, और अगर उन्हें पैसों की ज़रूरत है किसी प्रवास पर जाने के लिए तो वे उसके लिए अनुमति पत्र अपने माता-पिता को लिखते हैं। तो इस वीडियो में हमने यही देखा कि एक छात्र अपने पिता से पर्यटन में जाने के लिए, प्रवास पर जाने के लिए अनुमति मांग रहा है। साथ में जो उसका शुल्क है, जो उसका खर्च है, वह भी मनी ऑर्डर से उसके पिताजी उसको भेजें, इस बारे में वह उनसे आग्रह कर रहा है। तो इस तरह का जो ये अनुमति पत्र है, यह एक शिष्टाचार भी दिखाता है कि आपको अपने माता-पिता से पूछे बिना कभी भी अकेले इस तरह कहीं भी निकल जाना नहीं चाहिए। इन दोनों पत्रों में भी कुछ ऐसे शब्द हैं जो ज़्यादा नए न होकर भी लेकिन इस तरह के तो हैं कि जिनके अर्थ आपको जानने चाहिए। तो आश्वासन पत्र और अनुमति पत्र में दिए गए नए शब्दों को आइए हम देखते हैं और समझते हैं। शब्दों को हम देखें उससे पहले आप ये वाक्य ध्यान से पढ़िए। प्रार्थना पत्र में हम जिससे निवेदन कर रहे हैं उन्हें संबोधन में मानवाचक शब्दों के साथ लिखना चाहिए, जैसे कि आदरणीय, माननीय, श्री, पूज्य इत्यादि। बच्चों जरा याद करो वह निमंत्रण पत्र जिसमें साहिल ने स्नेहल को निमंत्रण दिया था। उसने संबोधन में क्या लिखा था?
हाँ, उसने लिखा था प्रिय मित्र स्नेहल। लेकिन यदि हम अपने से बड़ों को कोई पत्र लिख रहे हैं या कोई प्रार्थना कर रहे हैं, कोई अनुमति ले रहे हैं, तो उसमें हम मानवाचक शब्दों का उपयोग करते हैं। मान का अर्थ है सम्मान। कोई ऐसा शब्द जिससे सम्मान की अनुभूति होती हो, उन्हें हम मानवाचक शब्द कहते हैं। आइए शब्दों के अर्थ देखते हैं। हमारा पहला शब्द है आश्वासन, जिसका अर्थ है सांत्वना। किसी को संतोष देना, किसी के दुख को शब्दों से कम करना, उसे हम सांत्वना कहते हैं। अगला शब्द है प्रतियोगिता। प्रतियोगिता का अर्थ है स्पर्धा। किसी भी प्रवृत्ति में भाग लेना, उस प्रवृत्ति को हम कहते हैं प्रतियोगिता। हमारा अगला शब्द है शोक। शोक का अर्थ होता है दुख। किसी भी चीज़ से जब हमें भीतर से बहुत टूटा हुआ महसूस होता है, हमें अंदर से रोने की इच्छा होती है, तो हमें, हम शोक में होते हैं, हम दुख में होते हैं, उसे हम शोक कहते हैं। अगला शब्द है सखी। सखी मतलब सहेली। और अगला शब्द है अनुमति। अनुमति का अर्थ है आज्ञा। जब हम किसी से आज्ञा लेते हैं, या अगर हम इंग्लिश में कहें इसे हम जब किसी से परमिशन लेते हैं, उसे हम अनुमति कहते हैं। आइए कुछ और शब्द देखते हैं। अगला जो हम शब्द देखेंगे वह है सम्मिलित। सम्मिलित होना, कहीं पर शामिल होना, किसी भी प्रतियोगिता का या किसी भी कार्यक्रम का भाग बनना। अगला शब्द है इकलौता। इकलौता का अर्थ है अकेला, सिर्फ एक, कोई एक। उसके बाद है फलतः। फलतः का अर्थ है परिणाम, परिणामतः, किसी के परिणाम स्वरूप, उसको हम फलतः कहते हैं। अगला है निश्चित। निश्चित का अर्थ है तय, नक्की होना, तय होना, सुनिश्चित होना। और फिर है अवकाश। अवकाश का अर्थ है छुट्टी। पूरे सप्ताह में कौन से दिन आपको अवकाश प्राप्त होता है? बिल्कुल सही, रविवार के दिन आपको अवकाश मिलता है। अवकाश का अर्थ है छुट्टी। तो बच्चों, हमने चार पत्रों के प्रकार आज के एपिसोड में समझे हैं। निमंत्रण पत्र, बधाई पत्र, आश्वासन पत्र और अनुमति पत्र। उन सभी में दिए गए नए शब्दों के अर्थ भी हमने समझे हैं।
वीडियोस भी देखे हैं। अब आपको क्या करना है, इसी तरह का एक अनुमति पत्र आपको अपनी माता को लिखना है आपके गृह कार्य में, ठीक है। आप समझिए कि आप कहीं दूर रह रहे हैं और आपको अपनी सहेलियों के साथ या अपने मित्रों के साथ कहीं घूमने जाना है और आपको अपनी माता से उसकी अनुमति लेनी है और उसके लिए खर्च के लिए पैसे भी चाहिए, तो एक अनुमति पत्र लिखिए अच्छा सा। आपको अगर उसके बारे में ज़्यादा कुछ मदद चाहिए तो आप अपनी पाठ्य पुस्तक की इकाई में भी देख सकते हैं। वीडियो तो आपने देखा ही है और मैं आशा करती हूँ आप सभी सुवाच्य अक्षरों में और बिना किसी भूल के एक अच्छा पत्र लिखेंगे। अब हम अगली कक्षा में मिलेंगे, तब तक के लिए पढ़ते रहिए और सुरक्षित रहिए। नमस्ते बच्चों।